आज हमारे पास है fire boltt की तरफ से आने वाली यह ग्लेडिएटर वॉच। अगर आप एप्पल की नब्बे हज़ार की अल्ट्रा वॉच का फील पच्चीस सौ रुपये की वॉच में चाहते हैं तो इस वॉच को आपको यूज़ करना होगा। इससे पहले हमने और भी अल्ट्रा सीरीज़ की वॉच का रिव्यू किया है, जैसे हमने वॉच एट अल्ट्रा का रिव्यू किया है, यहाँ पर एस एट अल्ट्रा का रिव्यू किया है और नॉर्मल अल्ट्रा वॉच का भी रिव्यू किया है। तो अगर आप चाइनीज़ अल्ट्रा वॉच को भी चेक करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। मैंने इस वॉच को अमेज़न से परचेज़ किया है चौबीस सौ निन्यानवे रुपये में। कुछ इस तरह की बॉक्स पैकेजिंग में आपको एक ग्लेडिएटर वॉच देखने मिलती है। नीचे साइड से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एमआरपी डली हुई है जो कि है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। कुछ और बेसिक डिटेल्स हैं जिसे हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। मेन हाईलाइट्स इस वॉच के हैं Bluetooth calling, I P six seven water resistant, one twenty three sport mode, S P O two voice assistant, heart rate और इनबिल्ट गेम्स। चेक कर लेते हैं हम इसके बॉक्स कंटेंट। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल देखने मिल जाती है। हालांकि मेरे हिसाब से यहाँ पर वायरलेस चार्जर होना था, बट यहाँ पर मैग्नेटिक चार्जिंग है। इसके बाद बॉक्स में आपको एक फुल यूज़र मैनुअल मिलता है और कुछ सब्सक्रिप्शन प्लान मिलते हैं, जिसमें से मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वह है इसका फ्री मूवी टिकट। पीछे एक क्यू आर कोड दिया गया है जहां से आप बुक माई शो पे फ्री मूवी को एंजॉय कर सकते हैं। वॉच का फर्स्ट लुक कुछ इस तरह से आपको देखने मिलता है। हालांकि वॉच के फाइव कलर्स हैं, जैसे कि black, blue, gold black, light gold और ऑरेंज। तो हमने ऑरेंज कलर में इस वॉच को परचेज़ किया है क्योंकि अल्ट्रा वॉच का जो लुक है वह कुछ कुछ इससे मिलता है। यहाँ पर जो फुल बॉडी है यह मेटल बॉडी है, तो पकड़ने में भी एक फील आता है। पीछे यहाँ पर आपको पॉलीकार्बोनेट का बैक मिलता है, चार्जिंग के लिए स्लॉट दिया गया है और कुछ सेंसर मिल जाते हैं, S P O two heart rate. Back भी मेरे हिसाब से इससे कुछ और best हो सकता था। अच्छा, यहाँ पर आपको जो स्ट्रैप मिलती हैं वह भी फिक्स स्ट्रैप हैं। मार्केट से परचेज करके लोकल स्ट्रैप को आप यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते। अगर वॉच को आप राइट हैंड साइड से देखेंगे तो अल्ट्रा का आपको बिल्कुल ही क्लोन फील मिलेगा। जो क्राउन वगैरह है या जो बटन्स हैं वह वह काफ़ी हद तक आपको अल्ट्रा वॉच की तरह ही देखने मिलेंगे। बट अगर आप इसे लेफ्ट हैंड साइड से देखेंगे तो मेरे हिसाब से कुछ और अच्छा हो सकता था। वॉच को हम ऑन कर लेते हैं ताकि हम इसे चेक कर सकें। तो यहाँ पर आपको मिलता है 1.96 इंचेस का एच डी डिस्प्ले और जो इसकी ब्राइटनेस है वह है 500 निट्स। हालांकि कलर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है क्योंकि यहाँ पर जो ग्लास है वह थ्री डी कर्व्ड ग्लास है, जिसके कारण वॉच में एक प्रीमियम फील भी आता है और जो कलर्स हैं वह 500 निट्स के कारण काफ़ी ज़्यादा ब्राइट भी हैं। नीचे साइड से अगर आप वॉच की चिन को चेक करेंगे तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा स्पेस बढ़ाया गया है, बट ओवरऑल इसका एक्सपीरियंस काफ़ी सही है, लुक काफ़ी अच्छा मुझे लगा। अगर आप इन्हें स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, चाहे आप एंड्रॉयड से करें या फिर आईओएस से, आपको इनके डाफेट ऐप को यूज़ करना होगा। सबसे पहले हम रिस्पॉन्स टाइम को चेक करने के लिए नोटिफिकेशन को इनेबल करेंगे। तो यहाँ पर हमने सारी सोशल मीडिया की नोटिफिकेशन को इनेबल कर लिया है। यहाँ पर आप देखेंगे जो रिस्पॉन्स टाइम है वह काफ़ी अच्छा है। रिस्पॉन्स टाइम से मतलब हमारा यह है कि अगर फ़ोन में कॉल आता है तो तुरंत ही आपको वॉच में शो होता है। अदरवाइज़ बहुत सारी वॉचेस को मैंने ऐसे भी चेक किया है जहाँ पर फ़ोन आता है बट कुछ टाइम के बाद जो डिले टाइम होता है दो सेकंड तीन सेकंड होता है, तो यहाँ पर आपको यह डिले टाइम देखने नहीं मिलेगा। बिल्ट इन माइक एंड स्पीकर है तो आप वॉच से ही बात कर सकते हैं। smart watch में ही आपको एक ट्रैकर मिल जाता है जिससे आप अपने मोबाइल फ़ोन को भी find कर सकते हैं। अगर हम एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर ब्लूटूथ कैमरे का ऑप्शन दिया गया है। वॉच से ही आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं और फोटोज़ को कैप्चर भी कर सकते हैं। नोटिफिकेशन पर भी हमने डिले टाइम को चेक किया, काफ़ी अच्छा हमको रिस्पॉन्स मिला है। डिले टाइम इस वॉच का बिल्कुल भी ज़ीरो है। यहाँ पर आपको Apple watch का ओरिजिनल डायल देखने मिलता है। हालांकि ये बहुत ही लिमिटेड फीचर्स के साथ आपको देखने मिलते हैं। अगर आप इस पर टैप करेंगे तो यहाँ से हमारे कलर चेंज होते हैं। अगर आप नीचे साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको सारे ही नोटिफिकेशन देखने मिलेंगे, सोशल मीडिया के जो भी नोटिफिकेशन होंगे। अगर आप लेफ्ट हैंड साइड से स्वाइप करते हैं तो कुछ बेसिक शॉर्टकट्स और यहाँ पर आपको मिल जाता है वॉइस असिस्टेंट। वॉच का लुक मुझे इसलिए पसंद आया है क्योंकि जब आप बहुत क्लोज से इसे चेक करेंगे तब आपको समझ में आएगा कि यह अल्ट्रा वॉच नहीं है। और यहाँ पर जो हार्ट रेट सेंसर वगैरह या एस पी ओ टू सेंसर वगैरह हैं वह काफ़ी अच्छे हैं, इनके रिजल्ट भी अच्छे हैं। बाकी घड़ियाँ और भी हमने जो पहले कंपेयर किए हैं वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ देखने के लिए सेंसर दिए गए हैं, बट यहाँ पर कंपनी दावा करती है वन ईयर की यहाँ पर आपको वारंटी भी मिल जाती है। अगर आप लेफ्ट हैंड साइड से यहाँ पर स्वाइप करते हैं तो आपको कुछ और बेसिक शॉर्टकट्स देखने मिल जाते हैं, जैसे कि वेदर का ऑप्शन दिया गया है, कैलकुलेटर यहाँ पर आपको मिल जाता है, और भी अगर आप एक्टिविटी ट्रैकर वगैरह ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके अलावा क्राउन के माध्यम से आप यहाँ पर वॉलपेपर को भी सेट कर सकते हैं। सेटिंग्स पर अगर आप जाएंगे तो मल्टीपल सेटिंग्स हैं। अगर आप मेन्यू स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं तो आप मेन्यू स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि ग्रिड व्यू, आइटम व्यू। तो बाकी सारे जो भी वॉच में फीचर्स होते हैं वह तो आपको यहाँ पर देखने मिलेंगे। अब हर फीचर्स को हम यहाँ पर चेक नहीं करेंगे। और fire boltt की मैक्सिमम वॉचेस में आपको इनबिल्ट गेम्स मिलेंगे। हालांकि खेलना नहीं किस तरह से वह आपके ऊपर डिपेंड करेगा, बट यहाँ पर कुछ बेसिक गेम्स भी मिलते हैं। बैटरी बैकअप के लिए भी मैं आपको इस वॉच को सजेस्ट करूँगा। दो से तीन दिन आपको रेगुलर इस वॉच का बैटरी बैकअप मिलेगा। लुक वाइज मुझे वॉच बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है। अदर नॉन वारंटी वाली वॉच को परचेज़ करने से अच्छा है कि आप इस वॉच को परचेज़ करें। यहाँ पर आपको वन ईयर की वारंटी भी मिलेगी, सारे ही आपको फीचर्स भी मिलेंगे और लुक भी आपको कुछ हद तक Apple Watch Ultra का लुक मिलेगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आप इस ग्लैडिएटर वॉच को लेना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक दिया हुआ है जहां से आप डायरेक्टली इसे चेक कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। चैनल पर new है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyberbaba.